नमस्कार, स्वागत है बच्चों आपका Self Study के चैनल में। और आज की हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने जा रहे हैं प्रस्तावना के बारे में, यानी भारतीय संविधान की प्रस्तावना या फिर कहें preamble के बारे में। क्लियर? आप इसको preamble बोल लो इंग्लिश में, या फिर आप इसको प्रस्तावना बोल लो हिंदी में, या फिर प्रस्तावना का दूसरा नाम है उद्देशिका, आप इसको उद्देशिका भी बोल सकते हो। उद्देशिका कैसे भाई? उद्देश्य है संविधान का, क्या उद्देश्य है भाई, किस डायरेक्शन में जाना चाहिए संविधान, ये प्रस्तावना बताता है। क्लियर? अब सबसे इंपॉर्टेंट बात पे आते हैं कि सर पीडीएफ कहाँ मिलेगी इसकी? भाई पीडीएफ आप लोगों को मिल जाएगी, टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो आप जाकर वहां से इसकी पीडीएफ जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही साथ ये थर्ड वीडियो है, इसकी पिछली दो वीडियोस हैं जिसके अंदर हमने भारतीय संविधान का इतिहास जाना था, ब्रीफ उसके बारे में हमने पढ़ा था कि शुरुआत कैसे हुई थी, अंग्रेज आए थे, युद्ध होने स्टार्ट हुए थे, प्लासी का युद्ध हुआ था, बक्सर का युद्ध हुआ था, फिर सत्रह सौ तिहत्तर का एक एक्ट आता है, रेगुलेटिंग एक्ट आता है, फिर धीरे धीरे एक्ट आने स्टार्ट होते हैं, तो उनके बारे में हमने जाना था। फिर संविधान सभा के बारे में जाना था कि संविधान सभा बनाई जाएगी, कैसे कैसे उसमें समितियां बनाई जाएगी, कौन उसकी अध्यक्षता करेगा, कितनी महिलाएं होंगी, उन महिलाओं के नाम क्या थे, वो सारी चीज़ें हमने सेकंड वीडियो के अंदर कवर की थी। आज हम preamble करने वाले हैं। ओके, तो ये जो पिछली जो प्रीवियस दो वीडियो हैं एक तरीके से वो आप लोगों को एक प्लेलिस्ट मिली, आ, मिल जाएगी इसी चैनल के ऊपर, Lucent GK करके, तो वहाँ पर आप जाके इन दोनों वीडियोस को भी देख सकते हो और वहाँ पर आप लोगों को पीडीएफ भी प्रोवाइड करवाई गई है इसी टेलीग्राम चैनल पे। इवन आप लोग Self Study के नाम से जब टेलीग्राम पे सर्च करेंगे Self Study के नाम से, तो आप लोगों को टेलीग्राम का चैनल भी मिल जाएगा, वहां से आप लोग इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो बिना किसी देरी के प्रस्तावना के बारे में। अब बात करते हैं प्रस्तावना क्या होती है। देखिए प्रस्तावना यहाँ पे लिखा है, आप थर्ड चैप्टर खोलते हैं ना, बुक का ओपन करते हैं जहाँ भारतीय संविधान है, भारतीय संविधान का थर्ड चैप्टर ओपन करते हैं, तो लूसेंट की बुक के अंदर आप लोगों को ये मिलता है उद्देशिका या फिर प्रस्तावना, यहाँ पर आपको ये लिखा हुआ मिलता है। अच्छा, इंपॉर्टेंट चीज आती है कि preamble क्या होता है। Preamble क्या होता है? देखिए प्री का मतलब होता है पहले आने वाला। अब आपने एक बुक ली होगी, एक एग्जाम्पल छोटा सा लेते हैं, आप संविधान की बात ना करते हुए एक सिंपल सी बुक के बात करते हैं। आपने कोई लक्ष्मीकांत ली फॉर एग्जाम्पल, या फिर आपने लूसेंट की बुक ले ली, ठीक है। लूसेंट की जब बुक ले ली तो आपने जब उस बुक को ओपन किया तो स्टार्टिंग का पेज जब आप देखते हो तो उस स्टार्टिंग के पेज पे कुछ चीजें लिखी हुई होती हैं, तो वहां पर उसको कहा जाता है प्रीफेस। प्रीफेस बोले तो वो जो चीज है, वो जो पेज है, वो उस बुक के बारे में बताएगा कि इस बुक में क्या-क्या कंटेंट होने वाला है। क्लियर यहाँ पे। अब सेम हम कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में बोलते हैं कि जब आप कॉन्स्टिट्यूशन ओपन करते हैं, जब आप कॉन्स्टिट्यूशन ओपन करते हैं तो कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर भी आप लोगों को एक पेज स्टार्टिंग में ही मिलता है और उसी पेज को कहा जाता है preamble.
और ये preamble ये बताता है कि भारत का संविधान कैसा होने वाला है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप लोगों को किसी देश का किसी देश के बारे में जानना है कि वहां पर कैसी सरकार चलती है, वहां पर जो लोग हैं वो कैसे रहते हैं, वहां पर कैसी सरकार को वो चुनते हैं, क्या वो डेमोक्रेटिक है या फिर वो कम्युनिस्ट है या फिर किस तरीके की विचारधारा है, तो ऑब्वियसली आप वहां के कॉन्स्टिट्यूशन को पढ़ेंगे। तो वहां के आपको कॉन्स्टिट्यूशन को पढ़ेंगे तो कॉन्स्टिट्यूशन से आपको पता चल जाएगा कि यहाँ पर कैसी जो है वो विचारधारा चल रही है। ओके, लेकिन आप इतने बड़ा कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ेंगे कैसे किसी देश का? तो भाई आप करेंगे क्या, इस कॉन्स्टिट्यूशन को ना पढ़ कर आप वहां के preamble को पढ़ लेंगे। भाई preamble ये बता देगा कि ये जो कॉन्स्टिट्यूशन है एक तरीके का ये सार ही होता है, इस संविधान का सार होता है, यानी इसमें निचोड़ होता है, ये निचोड़ है कि भाई संविधान क्या है। तो ये आप preamble पढ़ोगे किसी भी देश का तो आपको पता चल जाएगा कि वहां पर वहां के कॉन्स्टिट्यूशन में क्या क्या बातें लिखी गई हैं। जैसे कि भारत के preamble में ये लिखा गया है कि भारत एक सेक्युलर कंट्री है, तो इससे पता चल जाता है कि यहाँ पर सभी धर्मों को समानता दी जाती है। 25 से लेकर 28 आर्टिकल लिखे गए हैं यहाँ पर। या ये फिर यहाँ पर बोला गया है कि यहाँ पर राजनीतिक न्याय है, यानी पॉलिटिकल न्याय मिलेगा, तो यानी यहाँ पर लोगों को right to vote, right to not vote, ये अधिकार दिए गए हैं। या साथ ही साथ इसमें लिखा गया कि यहाँ पर लोगों को आर्थिक न्याय दिया जाएगा, यानी लोगों में भेदभाव नहीं किया जाएगा, अपॉर्चुनिटी इक्वल दी जाएंगी। तो ये सारी बातें जो है भारत की preamble में लिखी गई हैं। तो इससे हम ये नहीं समझ पाते कि भारत का संविधान किस डायरेक्शन में जा रहा है। क्लियर? तभी तो इसको उद्देशिका बोले गए हैं कि भारत के संविधान का उद्देश्य क्या होना चाहिए, क्या होना चाहिए उद्देश्य। तो वो सारी चीजें जो हैं वो आज, आज हम पढ़ेंगे तो हमें पता चल जाएगा। क्लियर? तो अब बिना देरी के स्टार्ट कर लेते हैं। अच्छा, क्वेश्चन एक उठता है हमारे सामने कि कॉन्स्टिट्यूशन का ये जो preamble है ये कहाँ से लिया गया, भाई कहाँ से बनाया, सबसे पहले कहाँ पर था ये, क्या भारत में आया गया था स्टार्टिंग में या फिर किसी और देश ने बनाया था? देखिए ये जो था स्टार्टिंग में, ये जो कॉन्सेप्ट है हमने यूएसए से लिया है। पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने ये जो preamble था वो उद्देशिका प्रस्ताव उन्होंने पारित किया था 13 दिसंबर, मतलब कि इंट्रोड्यूस किया था 13 दिसंबर 1946 को संविधान सभा में। वो एक तरीके से संविधान से अमेरिका से लिया गया था। वहां पर भी ये देखिए हम भारत के लोग, ये जैसे स्टार्ट होता है ना अमेरिका के अंदर भी हम अमेरिका के लोग एक या फिर कहीं यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका ऐसे ही स्टार्ट होता है। क्लियर? लेकिन यहाँ पर हमने अपने अकॉर्डिंग चीजों को रखा गया है, सेम नहीं, हमने कॉन्सेप्ट लिया है, कॉपी नहीं किया है, इस चीज को ध्यान रखना। तो यूएसए से हमने लिया है और यूएसए ने जब preamble इंट्रोड्यूस किया तो बहुत सारे जो कंट्रीज हैं वहां पर भी उन्होंने अपने कॉन्स्टिट्यूशन में preamble इंक्लूड करना स्टार्ट कर दिया और सेम भारत ने भी किया। तो ये हो गया preamble. एक सिंपल लेमन लैंग्वेज में सिखाऊं बताऊं तो सपोज आप तैयारी कर रहे हैं और आप तैयारी करते करते आपके पास एक रिश्ता आता है, पंडित जी आए आपके पास, पंडित जी आए आपके पास और आपको बोले यजमान आपके लिए एक लड़की है, बताइए आप कब बात करना चाहेंगे उससे। और आप जो है कह रहे हो कि पंडित जी अभी टाइम नहीं है मेरे पास, मुझे अभी निकलना है, मैं बात नहीं करना चाहता, ऐसा तो बोलोगे नहीं ना। आप कहोगे पंडित जी अभी थोड़ा सा कम टाइम है मेरे पास, एक काम करिए आप ना मुझे मोटा मोटा बता दीजिए लड़की के बारे में, लड़की कैसी है। तो पंडित जी कहते हैं अरे लड़की पढ़ी लिखी है, सुशील है, सुंदर है। ये तीन जो की कीवर्ड जो है वो पंडित जी ने आप लोगों को दे दिए कि भाई सुंदर है, सुशील है और पढ़ी लिखी है। ये तीन कीवर्ड जो है वो आप लोगों को पंडित जी ने दे दिए। तो इस कीवर्ड से आप समझ नहीं गए कि यार हाँ लड़की अच्छी है। जब ऐसा आप समझ सकते हैं तो ऐसा preamble में भी जब जो कीवर्ड्स दिए गए हैं, जो जो शब्द हैं इसके अंदर, जब आप उन शब्दों को समझ लेंगे तो आपको पता चलने पता नहीं चल जाएगा कि preamble जो वो भारत का संविधान है वो कैसा है। अब हम यहाँ पर बहुत सारी चीज़ों को डिस्कस करेंगे। स्टार्टिंग में preamble को संविधान का हिस्सा नहीं माना गया था, बाद में संविधान का हिस्सा माना गया। क्यों भाई, क्या हुआ ऐसा? ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब यहाँ पर बात करते हैं कि नेहरू जी द्वारा उद्देश्य संकल्प में जो आदर्श प्रस्तुत किया गया उन्हें ही संविधान की उद्देशिका में शामिल कर लिया गया। भाई कैसा होना चाहिए संविधान? संविधान का जो बयालीसवां संविधान संशोधन है, इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 1976 में हुआ, जिसमें संशोधन किया गया था preamble के। पहली बार ही संशोधन हुआ था, एक ही बार संशोधन हुआ है 1976 के अंदर, जिसके अंदर तीन शब्दों को जोड़ा गया था संविधान इस preamble के अंदर। अब ये लेकिन इतनी आसानी से नहीं जोड़ा गया था, इसके ऊपर बहुत वाद विवाद हुई, बहुत ज़्यादा डिबेट हुई कि भैया preamble के अंदर संशोधन कर सकते हैं नहीं कर सकते। अरे संशोधन तो तब करेंगे जब preamble जो है वो आप कॉन्स्टिट्यूशन का हिस्सा मानेंगे। क्लियर? अब एक बार देख लेते हैं कि यहाँ पर क्या बोला गया है। देखिए, हम भारत के लोग, जो preamble में स्टार्ट की जो स्टार्टिंग होती है वो ऐसे बोली जाती है कि हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न यानी सोवरन, समाजवादी यानी सोशलिस्ट, पंथ निरपेक्ष यानी सेक्युलर, लोकतांत्रिक यानी डेमोक्रेटिक रिपब्लिक बनाने में तथा उसके समस्त नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक न्याय काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। भाई ये जो चीज है कि भाई क्या मिलने वाला है लोगों को यहाँ पर, सामाजिक यानी सोशल, सामाजिक यानी सोशल जस्टिस मिलेगा, सामाजिक न्याय मिलेगा, आर्थिक यानी इकोनॉमिक न्याय मिलेगा, राजनीतिक यानी पॉलिटिकल न्याय मिलेगा। क्या होते हैं ये? देखिए, सामाजिक, राजनीतिक और राजनीतिक, यहां तक पहुंचने के लिए राजनीतिक राजनीतिक न्याय तक अगर आप लोगों को पहुंचना है तो इन दोनों चीजों को कंप्लीट करना बहुत ज्यादा जरूरी है। ऐसा नहीं हो सकता कि सीधा ही व्यक्ति को राजनीतिक न्याय पकड़ा दिए जाए, नहीं हो सकता। सबसे पहले ये दो चीजें हैं, सामाजिक और आर्थिक, इन दोनों को एक तरीके से मतलब पहुंचाना होगा लोगों तक, तब जाके राजनीतिक न्याय मिलेगा। क्या होते हैं सामाजिक न्याय? सामाजिक न्याय वो होते हैं जहां पर कहीं पर भी भेदभाव नहीं होगा, डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा, वहां पर लोग आपस में आराम से प्यार से रह रहे होंगे। आर्थिक न्याय ये होगी कि गरीब तबके को भी आगे बढ़ाया जाएगा, इक्वल अपॉर्चुनिटीज दी जाएंगी, वो होती हैं आर्थिक न्याय। तब जाके ये दोनों चीजें फुलफिल होंगी, सामाजिक और आर्थिक, तब जाके राजनीतिक न्याय दिया जाएगा। राजनीतिक न्याय क्या होते हैं? राजनीतिक न्याय होते हैं कि आपको वोट डालने का अधिकार है, आपको वोट ना डालने का भी अधिकार है। क्लियर यहाँ पे? तो जब ये दो चीजें होंगी तब जाके आप लोग राजनीतिक न्याय तक पहुंचेंगे। साथ ही साथ इसमें क्या बोला गया है कि विचार, कि आप अपना एक्सप्रेशन, अपने विचार अभिव्यक्त कर सकते हैं, अभिव्यक्ति की आजादी है, विश्वास है, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता है कि भाई कोई भी धर्म आप अपना सकते हैं, उसका प्रचार प्रसार कर सकते हैं। प्रतिष्ठा और अवसर की समता, हर इंसान की अपनी एक इंटीग्रिटी है, उसे बराबर का अवसर यानी अपॉर्चुनिटी दी जाएगी। प्राप्त करने के लिए तथा उन सब में व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र की एकता और अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंधुता बढ़ाने के लिए दृढ़ संकल्प होकर अपनी इस संविधान सभा में आज तारीख 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को एतद द्वारा इस संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मसमर्पित करते हैं। तो ये बात है, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एक एक करके ये जो कीवर्ड्स है ना, सॉरी, ये जो कीवर्ड है विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म, उपास, ये हम बहुत अच्छे से करने वाले हैं। आगे चलते हैं। ये आपके सामने इंग्लिश में है, we the people of India, वही सभी आपने हिंदी में पढ़ा, वो इंग्लिश में है यहाँ पर। अब बात करते हैं प्रस्तावना की कुछ इंपॉर्टेंट बातें। कहा जाता है कि संविधान जो संविधान की प्रस्तावना को संविधान की कुंजी या फिर कहीं की कहा जाता है, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ की। भाई ये जो चीज़ है की क्यों बोला गया, अरे आप समझिए मैंने क्या कहा कि संविधान को आपको समझना है, किसी भी देश के संविधान को समझना है तो आप सिर्फ और सिर्फ प्रस्तावना पढ़ लीजिए ना। अभी लड़की का एग्जाम्पल दिया ना, आपको पता चल गया कि भाई लड़की क्या होने वाली है, कैसा है। तो ये जो चीज़ है प्रस्तावना, आप जो है इसको पढ़ लीजिए, आपको किसी भी देश का संविधान के बारे में पता चल जाएगा कि भाई कैसा है वो देश, वहां पे क्या क्या लिखा गया है संविधान के बारे में। फॉर एग्जाम्पल हमारे देश में एक पंथ निरपेक्ष बात लिखी गई है, सेक्युलरिज्म। तो इससे पता चल जाता है कि भारत में हर धर्म को इक्वल जो है ट्रीट किया जाता है, कि भाई यहाँ पर किसी भी पर्टिकुलर रिलीजन को प्रायोरिटी नहीं दी जा रही है। यहाँ पर हर धर्म के लिए, अगर हिंदुइज्म के लिए कोई चीज़ प्रोवाइड करवाई जा रही है, वो इस्लाम के लिए, वो सिखिज्म के लिए वो चीज़ें भी प्रोवाइड करवाई जाएंगी, उनको भी आगे बढ़ाया जाएगा। समझ में आ रहा है? तो ये सेक्युलरिज्म का उदाहरण हो गया। लेकिन अगर आप पढ़ते हो पाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन, वहां पर आप पढ़ते हो preamble को, तो आपको पता चलता है वहां सेक्युलरिज्म नहीं है, वहां भाई वो एक धर्म को मानते हैं, तो आपको पता चल गया ये तो यार एक पर्टिकुलर इस्लाम को मान रहे हैं, यानी यहां पर दूसरे धर्म को कम प्रायोरिटी दी जाती है, यानी वहां पर दूसरे धर्म के लोगों के साथ गैर बर्ताव किया जाता है, तो वैसा होता भी है वहां पर। तो आपको समझ में आ रहा है कि प्रस्तावना में जो शब्द लिखे हुए हैं वो संविधान के बारे में बता रहे हैं, संविधान की चाबी ही तो है ये। तो संविधान की प्रस्तावना को संविधान की कुंजी कहा जाता है। प्रस्तावना संविधान के आरंभिक अंक होते हुए भी कानूनी तौर पर उसका भाग नहीं है। क्लियर? अब इसके बारे में डिस्कस करेंगे, थोड़ा सा अपने आप को पेशेंस रखना। अच्छा, इसमें बोला गया कि प्रस्तावना के अनुसार संविधान के अधीन समस्त शक्तियों का केंद्र बिंदु अथवा स्रोत कौन है? भारत के लोग हैं। यानी कहना चाह रहा है कि जो कॉन्स्टिट्यूशन है इसको पावर कहां से मिल रही है? इसको पावर मिल रही है भारत के लोगों से ही। क्यों? क्योंकि जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो भारत के लोगों के लिए लिखा गया और भारत के लोगों ने ही उसे लिखा है कि हमारे ऊपर कैसे शासन किया जाना चाहिए। अब वो भारत के लोग ही डिसाइड करेंगे ना कि उनके ऊपर शासन कैसे किया जाना, तो इसलिए वो भारत के लोग ही संविधान को पावर दे रहे होते हैं। समझ में आया ये क्या था? आगे चलते हैं। अब इसमें जो लिखा गया ना प्रस्तावना में, हम भारत के लोग इस संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मसमर्पित करते हैं। तो इसमें एक तरीके से जो सर्वोच्च है, हम बात करते हैं ना कि क्या सुप्रीम कोर्ट सबसे ऊपर है, क्या संविधान सबसे ऊपर है, क्या पार्लियामेंट सबसे ऊपर है? नहीं, सबसे ऊपर भारत के लोग हैं, भारत की प्रजा है, वो है सबसे ऊपर, क्योंकि उन्हीं ने अपने लिए संविधान बनाया है और अपने ऊपर शासन कैसे करेंगे ये सारी बातें उस संविधान के अंदर लिखी गई हैं। तो यही बात बोल रहा है कि भारत, भारतीय लोगों की सर्वोच्च संप्रभुता का उद्घोष करते हैं हम भारत के लोग। यहां पर प्रस्तावना को न्यायालय में परिवर्तित नहीं किया जा सकता। अब यहां पर देखिए, यह निर्णय यूनियन ऑफ इंडिया बनाम मदन गोपाल 1957 में निर्णय घोषित किया गया था। यानी यदि सरकार या कोई नागरिक प्रस्तावना को डिस्क्रिमिनेट, मतलब कि एक तरीके से उसकी अवहेलना करता है, तो उसकी रक्षा के लिए अदालत में नहीं ले जाया जा सकता। ये स्टार्टिंग की बात है। फिर बेरुबाड़ी यूनियन वाद 1960 में सर्वोच्च न्यायालय ने निर्णय दिया कि जहां संविधान की भाषा संदिग्ध हो वहां प्रस्तावना विधिक निर्वाचन में सहायता होती है। अब समझो जरा, ये पहले तो ये केस समझो, ये बेरुबाड़ी यूनियन वाद ये ये होता क्या है, ये यूनियन ऑफ इंडिया बनाम मदन गोपाल ये क्या है, पहले तो ये समझो जरा। थोड़ा सा हमें एक बार इन चीज़ों को समझना है, फिर ये चीज़ें समझ में आएंगी हमको। अब देखिए, जो हमारे देश में जो जस्टिस है, जो न्याय न्यायपालिका है, वहाँ पर केस जो होते हैं ना, एक सिविल केस होता है, एक क्रिमिनल केस होता है। एक सिविल केस होते हैं, एक क्रिमिनल केस होते हैं, ठीक है। अब क्रिमिनल जो होते हैं ना, सिविल में सिविल में जो है वो सिंगल बेंच, सिंगल बेंच होता है जो कभी अभी यहाँ पर किसी ने कोई अपराध कर दिया सिविल के निर्णय, सिविल मामले में है, तो वहाँ पर एक सिंगल बेंच होता है। सिंगल बेंच बोले तो वहाँ पर एक ही जज होते हैं, वो निर्णय दे रहे होते हैं। लेकिन क्रिमिनल, क्रिमिनल केस के अंदर दो जज हो रहे होते हैं, दो जज होते हैं तो वो निर्णय सुना रहे होते हैं। अब यहाँ पर अब इन दो जज को इनको कहा जाता है डिविजनल बेंच। अभी समझो मैं ये चीज़ें क्यों बता रहा हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट है, काम आएंगे आप लोगों के। तो दो जज होते हैं तो उनको बोला जाता है डिविजनल बेंच। अब बात आती है कि अरे दो हो गए तो एक ने अगर निर्णय हाँ दे दिया और एक ने निर्णय ना दे दिया तो वहां पर फैसला बीच में रह गया, कहाँ जाएगा भाई? तो वहां पर यह डिसाइड किया गया कि अब एक और होंगे, यानी तीन होंगे। तीन जजेस को एक तरीके से डिविजनल बेंच ही कहा गया, क्योंकि यहां पर विषम संख्या होंगी ना, विषम संख्या होगी भाई, एक की हाँ एक की ना है, लेकिन तीसरे को यह नहीं है कि मैं न्यूट्रल रहूंगा, नहीं, एक पक्ष तो लेना पड़ेगा यहाँ पे। तो इस करके यहां से विषम संख्याओं का एक तरीके से सिलसिला स्टार्ट होता है। तो आप देखते हैं ना वो बेंच होते हैं, बेंच होते हैं, तीन बेंच का होता है, तीन जजेस का बेंच होता है, पांच का होता है, सात का होता है, नौ का होता है, ग्यारह का होता है और तेरह का होता है। तो ये होते हैं यहाँ पर। तो यहाँ ये जो होते हैं ना बेंच होते हैं, एक तरीके से यही फैसला सुना रहे होते हैं। अब यहां पर आप देखेंगे ना ये तीन बेंच, ये तो हो जाता है आपके सामने क्रिमिनल के लिए। अब ये जो कोई ऐसा आ, मामला जो संविधान से रिलेटेड है तो वो जो है वो सीधा बेंच के पास जाता है, पांच जजेस की बेंच बैठती है, वो निर्णय दे रही होती है वहां पे। अब यहां पर समझो ये यूनियन ऑफ इंडिया बनाम मदन गोपाल क्या है, Union of India versus Madan Gopal है। ये मदन गोपाल किसी व्यक्ति का नाम भी हो सकता है, किसी फैक्ट्री का भी नाम हो सकता है। ये एक तरीके से ये कोई जरूरी नहीं है कोई वकील हो, कोई जज हो, कोई बहुत बड़ी पर्सनैलिटी हो, ये तो आम इंसान भी हो सकता है, आप और मैं भी हो सकते हैं। यानी कह सकते हैं कि X Y Z versus Union of India, भाई किसने, भाई ये हमसे रिलेटेड था तो इसलिए हमारा नाम आ गया यहाँ पे यूनियन ऑफ इंडिया। बस यही चीज है और कुछ नहीं है। अब ये डिविजनल बेंच मैंने आप लोगों को बता दिया, स्टार्टिंग हो जाती है पांच से, फिर धीरे धीरे अब क्या होता है कि ये जो पांच आ गए, इन्होंने कोई फैसला दिया, फिर थोड़ी बाद थोड़े टाइम बाद इनको रियलाइज हुआ कि नहीं हमें अपना फैसला रिवाइज करना चाहिए, उसको बदलना चाहिए। पावर देखिए सुप्रीम कोर्ट के पास है कि अपना वो फैसला बदलना चाहें तो बदल सकते हैं, वो हम पढ़ेंगे जब हम सुप्रीम कोर्ट के बारे में आर्टिकल पढ़ रहे होंगे तो वहां पर हम चीज़ों को पढ़ेंगे। तो जब अगर उनको अपना फैसला बदलना होता है तो फिर ये सेवन बेंच की एक सेवन जजेस की एक बेंच बिठाते हैं, फिर उसके बाद नौ की बिठाते हैं अगर सात का भी जो फैसला बदलना होता है, उसको रिवाइज करना होता है, उसको रिव्यू करना होता है। फिर यानी एक तरीके से जो पिछली जो बेंच बैठी थी उससे एक अगली बेंच बिठानी पड़ती है उससे बड़ी संख्या के अंदर। तो ये जो बेरूबाड़ी यूनियनवाद है, ये बेरूबाड़ी है क्या एक्चुअल में? ये देखिए, ये जो बेरूबाड़ी ये है, ये एक जगह है पश्चिम बंगाल में, ये पश्चिम बंगाल में है। अब ऐसा नहीं है कि ये बेरूबाड़ी वाद, बेरूबाड़ी में जो है, Berubari versus Union of India, इसके अंदर preamble को घसीट लिया गया था। नहीं भाई, preamble नहीं था यहाँ पे, preamble तो आ गया था भाई। बेरूबाड़ी जो है वो जमीनी से रिलेटेड था, जमीन से रिलेटेड था, सीमा विवाद से रिलेटेड था भाई। वहां पर जो बांग्लादेश और भारत हैं ये जमीन का अपना आदान प्रदान कर रहे थे उस वक्त कि भाई कुछ जमीन जो है हमारे हिस्से में आनी थी, कुछ जमीन जो है वो बांग्लादेश के हिस्से में जानी थी, ज़्यादातर बांग्लादेश के हिस्से में जानी थी, इस करके वहां पर विवाद हो गया था। और उस विवाद में ये कहा गया था कि क्या भारत अपनी जमीन को किसी दूसरे देश को दे सकता है। तो ये विवाद वो है बेरुबाड़ी, ये वो है बेरुबाड़ी। और यहाँ पर जो है एक तरीके से संविधान preamble जो है वो यहाँ पर आ गया था, इसलिए लिखा जाता है कि कुछ निर्णय यहाँ पर दिया गया था और यहाँ पर बोला गया था कि प्रस्तावना जो है वो हिस्सा नहीं है संविधान का। लेकिन कभी ऐसा हो कि कोई के, केस आ, केस, केस जो है वो ऐसा आ जाता है कि हमें वहां पर उसको समझने में दिक्कत हो रही है, ये कोर्ट की बात है, कोर्ट ने बोला कि कभी अगर केस ऐसा आ जाता है कि उसको समझने में दिक्कत हो रही है तो वहां पर हम प्रस्तावना की हेल्प ले सकते हैं, वो इसे इंटरप्रेट करेगा कि प्रस्तावना में क्या क्या लिखा गया है, हम उसके अकॉर्डिंग चल लेंगे वहां पर। क्लियर यहाँ पे। अब आगे चलते हैं। ये हो गया बेरुबाड़ी वाद में ही सर्वोच्च न्यायालय ने क्या कहा, प्रस्तावना को संविधान का हिस्सा नहीं माना। अब आगे चलते हैं। अब यहां पर जो थे देखिए तीन केस काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तीन केस कौन कौन से हैं, एक तो ये बेरुबाड़ी हो गया, एक तो ये बेरुबाड़ी हो गया, एक ये केशवानंद भारती हो गया, केबीसी केशवानंद भारती हो गया, एक एस एम बोमाई हो गया, एस एम बोमाई हो गया। ये तीन केस काफी इंपॉर्टेंट है। ये बेरुबाड़ी वाले में तो कहा कि प्रस्तावना का हिस्सा नहीं है। केबीसी यानी केशवानंद भारती केस ये 1973 में हुआ था ना, ये और इस एस एम बोमाई में, इन दोनों में कहा कि हाँ जो प्रस्तावना है वो संविधान का हिस्सा है। ये 1973 में बात बोल दी गई। अब ये केबीसी जो केशवानंद भारती है, ये केशवानंद कौन थे, एक तरीके के पुजारी थे। जब जमींदारी वहां पर एक तरीके से जमींदारी एक्ट लाया गया था ना कि भाई किसके पास इतनी जम, इस निश्चित जमीन से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ये वो केस था। एक पुजारी थे, इन्होंने कहा था कि अगर आप ऐसा लेके जा रहे हो, ये एक्ट लेके आ रहे हो, तो मेरी जो ज़मीन है वो तो आ, मतलब मेरे हाथ से चली जाएगी। तो यहाँ पर इसमें प्रस्तावना आ गई थी वहाँ पर। तो केबीसी जो है एक तरीके से केशवानंद जो जी थे ये यहाँ पर पुजारी थे और ये सुप्रीम कोर्ट के पास गए थे। और यहाँ पर ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये सबसे बड़ा एक तरीके की बेंच गठित की गई थी इसके अंदर, तेरह जजेस की बेंच इस केस के अंदर गठित की गई है। भारतीय संविधान, भारतीय इतिहास में सबसे बड़ी बेंच इस केस के अंदर गठित की गई थी। आप सोच कर देख सकते हो कि पहले तो पांच बनी होगी, फिर उसको रिवाइज किया गया होगा, फिर उसको रिव्यू किया गया होगा, फिर उसको रिव्यू किया गया होगा, फिर यहाँ पर आते आते यहाँ फैसला दिया गया। तो केबीसी ये है। तो यहां पर केबीसी में आते आते बोला गया कि हाँ भाई संविधान जो प्रस्तावना जो है वो संविधान का हिस्सा है। आगे चलते हैं। अब यहां पर ये देखिए हो गया ना, इसी थ्योरी ऑफ बेसिक स्ट्रक्चर भी इसको मान लिया गया था, मूल ढांचा मान लिया गया था। अब यहां पर संविधान की मूल ढांचा में अब ये बोला गया कि क्या इसमें संशोधन कर सकते हैं। देखिए अगर आप किसी चीज को संविधान का हिस्सा मान रहे हो तो ऑब्वियसली उसके अंदर हम संशोधन कर सकते हैं, और संशोधन के लिए 368 आर्टिकल होता है, तो यानी हम संशोधन कर सकते हैं उसके अंदर। बोला गया संशोधन कर सकते हो, और उसके लिए संशोधन हुआ भी था, 1976 के अंदर संशोधन किया भी गया था। और देखिए 1976 के अंदर जो संशोधन किया गया था, बयालीसवां संविधान संशोधन था, उसके अंदर समाजवादी, पंथ निरपेक्ष, राष्ट्र की अखंडता, ये सब जोड़े गए थे। अब सोच कर देखो, क्या ये समाजवादी यानी सोशलिस्ट, क्या भारत जो है वो सोशलिस्ट देश नहीं था? सोशलिज्म मतलब कि एक तरीके से लोगों का उत्थान करना। हमारे देश में मिक्स देखिए कि एक आइडियोलॉजी चलती है, ऐसा नहीं होता कि सिर्फ और सिर्फ गवर्नमेंट के पास ही सारा कुछ है। भाई गवर्नमेंट और मार्केट दोनों मिलके जो है वो इस देश में चल रहे होते हैं। तो हमारे देश में स्टार्टिंग में ही सोशलिज्म की मतलब कि बाहर जो लोग हैं उनका कल्याण करना, उनको आगे बढ़ाना है। पंथ निरपेक्ष यानी सेक्युलरिज्म, क्या भारत सेक्युलर नहीं था? अरे यार ये जोड़ने से पहले 1976 में जोड़ने से पहले ही आर्टिकल 25 से लेकर आर्टिकल 28 तक तो हमारे पास दे ही रखे हैं, जिसके अंदर ये बोला गया है कि हर एक व्यक्ति को अपना धर्म मानने का अधिकार है, उसको प्रचार प्रसार करने का अधिकार है, उससे कोई टैक्स नहीं लिया जाएगा धर्म के ऊपर अगर वो काम कर रहा है तो। ये चीज़ें तो ऑलरेडी एडिड थी, तो ये चीज़ें क्यों की गई? भाई एक तरीके से जो चीज़ थी उसको एक तरीके से सामने रख दिया गया, बस ये था। या फिर कहें कि उस वक्त जो गवर्नमेंट थी उन्होंने ये दिखाने के लिए कि हाँ प्रस्तावना में संशोधन हो सकता है, और वो संशोधन कर दिया गया। अब एक चीज़ ध्यान रखना है, संशोधन कर सकते हैं लेकिन नकारात्मक संशोधन नहीं होना चाहिए। नकारात्मक बोले तो अगर आप उस बेसिक स्ट्रक्चर को कमजोर कर रहे हो वैसा संशोधन नहीं, उसको मजबूत कर सकते हो। ये देखिए समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और राष्ट्र के अखंडता शब्द जोड़ने से जो preamble है वो कमजोर नहीं बल्कि मजबूत हो रहा है, उसको और ज्यादा क्लियरिटी मिल रही है यहाँ पे, तो इसलिए संशोधन हो गया यहाँ पे। अब भारत के संविधान की प्रस्तावना में तीन प्रकार की न्याय, मैंने कहा ना सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक, ये तीन प्रकार की न्याय की बात होती है। राजनीतिक कैसे, भाई देखिए राजनीतिक पे आप तब पहुंचेंगे जब आप सामाजिक और आर्थिक को कंप्लीट कर लेंगे, तब जाकर आप यहां पर इसको राजनीतिक पे पहुंच पाएंगे। सामाजिक में मैंने बताया ना social, social justice, social justice क्या भाई, कहीं भेदभाव नहीं होना चाहिए, भेदभाव नहीं होना चाहिए। हर की, कोई नागरिक जो है वो चाहे वो किसी भी धर्म का हो, किसी भी जाति का हो, कोई भी रंग हो, वो इक्वल है। आर्थिक कैसे भाई, उसको आगे बढ़ाने के लिए सरकार जो है उसको आगे लेके आएगी, उसको कुछ इंसेंटिव्स देगी, उसके लिए स्कीम चलाएगी, वहां पर आर्थिक न्याय है। राजनीतिक, भाई राजनीतिक में उसको पॉलिटिकल जस्टिस है, भाई वो अपने लिए किसी भी अ, अगर चाहे तो वो इलेक्शन लड़ सकता है, या फिर इलेक्शन के अंदर चाहे जिसको वोट दे सकता है, या नहीं चाहे तो वो किसी को भी वोट नहीं दे सकता। तो ये तीन न्याय जो हैं उसका ध्यान रखना है। पांच प्रकार की स्वतंत्रता है। स्वतंत्रता कैसे? विचार व्यक्त करने की, भाई आपको विचार व्यक्त करना है करिए आप, लेकिन यहां पर ये एब्सोल्यूट नहीं है, ध्यान रखना ये एब्सोल्यूट नहीं है। एब्सोल्यूट का मतलब होता है कि भी आप विचार करने के चक्कर में ऐसा नहीं है कि आप देश की गरिमा को ही पैरों के नीचे रौंदते चले जा रहे हो या कुछ भी मुंह में आया वो बोलते जा रहे हो, वो नहीं हो सकता यहाँ पर। अभिव्यक्ति की आज़ादी या विचार व्यक्त करने की स्वतंत्रता लिमिटेड है, जितना संविधान में दिया गया है।
अब आगे हम विश्वास, धर्म, उपासना, भाई हम अपने धर्म को अपना सकते हैं, लेकिन इन पे भी एक तरीके की देखी जाए तो कंडीशन है। ऐसा नहीं है कि आपने धर्म अपनाना है, आप धर्म का प्रचार प्रसार कर रहे हैं तो आप एडमिनिस्ट्रेशन के काम में बीच में आने लगे, नहीं भाई, आप मानिए आपको करना है, लेकिन एक लिमिट के अकॉर्डिंग होती हैं चीज़ें। और दो प्रकार की समानता भाई, अवसर और प्रतिष्ठा, यानी सबको एक समान अवसर दिया जाएगा। भारत का संविधान विश्व का सबसे बड़ा लिखित एवं सर्वाधिक व्यापक संविधान है। अब समझो आपको ये जो ये सामाजिक और सोशल, ये आपको पता है ये कहाँ से लिए गए? ये जो रशियन रिवॉल्यूशन हुआ था ना, उस वक्त से लिए गए हैं, ये वहां से आए हैं। तो ये थोड़ा सा इतिहास मैंने इसलिए बताया क्योंकि अभी मुझे याद आया। अच्छा, लिखित संविधान की अवधारणा हमने कहाँ से ली है? फ्रांस की देन है। ओके, अब फ्रांस और भारत में दोनों डेमोक्रेटिक कंट्री हैं, दोनों ही सेक्युलर कंट्री हैं। सेक्युलर कैसे? देखिए यहाँ जो ये कंट्री है ये कहता है कि भैया हमारा तो कोई धर्म ही नहीं है, हमारा कोई धर्म नहीं है। देखिए दोनों में ही, देखिए भारत का हम इसको एंटी रिलीजियस या इरिलीजियस नहीं कह सकते हैं कि यार भारत तो किसी भी धर्म को मानते नहीं, भारत हर किसी धर्म को मानता है, लेकिन ये किसी भी धर्म को नहीं मानता। ये फर्क है दोनों के अंदर। हम हर किसी धर्म को आगे बढ़ने के लिए प्रोत्साहित करते हैं, लेकिन ये नहीं करते हैं। यहाँ पर तो बहुत सारी चीजें होंगी, इसका तो विरोध भी बहुत हो रहा है फ्रांस का अपनी अपनी नीतियों के कारण। तो ये है आज का आपके सामने प्रस्तावना, जिसके अंदर हमने बहुत सारी चीजों को जाना है। अब बात करते हैं कि क्या प्रस्तावना के अंदर, देखिए इंपॉर्टेंट है फोर्टी सेकेंड आर्टिकल कब हुआ? 1976। क्या क्या ऐड किया गया? समाजवाद, पंथ निरपेक्ष, धर्म की, राष्ट्र की अखंडता, ये शब्द जोड़े गए थे। ओके, अब उन्नीस सौ तिहत्तर केशवानंद भारती, जिसके अंदर भारत को प्रस्तावना को भारत का हिस्सा मान लिया गया था, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रस्तावना में जितनी चीजें लिखी गई हैं वो आप लोगों को याद करनी है, याद रखनी बहुत ज्यादा है कि भारतीय राजनीति में, अच्छा भारतीय राजनीति व्यवस्था में संविधान सबसे ऊपर है भाई, और संविधान से ऊपर भी पूछा जाए कि कौन है, वो भारत के लोग हैं। भारत का संविधान अपना प्राधिकार भारत की जनता से प्राप्त करता है, मतलब कि शक्ति कहाँ से लेता है भाई, अथॉरिटी कहाँ से लेता है? भारत की जनता से लेता है ना। भारत सरकार अधिनियम 1935 वह संवैधानिक दस्तावेज है जिसका भारतीय संविधान तैयार होने में बहुत ज्यादा प्रभाव है, क्योंकि हमने बहुत सारे आर्टिकल यहीं से एज इट इज चक लिए हैं। अब यहां पर भारत के संविधान में संघीय शासन का, संघीय शासन शब्द का प्रयोग कहीं भी नहीं है, ये इंपॉर्टेंट है। भारत को क्या कहा जाता है? संविधान में राज्यों का संघ कहा जाता है, यानी यूनियन ऑफ स्टेट कहा जाता है। इसको बहुत ध्यान रखना है कि आपको बोला क्या गया है और क्या क्या चीजें उसमें कही गई हैं। तो ये हो गई आपके सामने प्रस्तावना, क्या क्या चीजें थी, कैसे कैसे चीजों को हमने सीखा है। क्लियर? आई होप सो आप लोगों को समझ में आएगी। और फिर से ये जो पीडीएफ है, काफ़ी बच्चे बोलते हैं पीडीएफ कहाँ है, तो पीडीएफ वो आप लोगों को टेलीग्राम पे मिल जाएगी। फिर से बता रहा हूँ, टेलीग्राम चैनल पर जाकर ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर आप लोगों को इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। साथ साथ जो प्रीवियस वीडियोज़ हैं उसकी भी पीडीएफ आप लोगों को मिल जाएगी।
आई होप सो ये चीज़ें समझ में आई होंगी। समझ में आई है तो लाइक करिए, थोड़ा बहुत हमारा भी मोरल जो है वो बढ़ा दीजिए। ओके, सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को। अब देखिए बहुत सारी चीज़ें हैं जो मैंने नहीं बताई हैं, क्योंकि यार मैं नहीं चाहता कि ये Lucent की है तो इसके अंदर बहुत ज़्यादा डिटेलिंग में मैं करूँ। अभी सवाल उठता है ना कि भारत को संविधान का अब ये प्रस्तावना को हिस्सा क्यों नहीं माना गया था, या फिर प्रस्तावना ना होती तो क्या फ़र्क पड़ जाता, ये सारी चीज़ें मैं नहीं करवा रहा हूँ क्योंकि वो इतना डिटेलिंग से एसएससी या फिर जो वन डे एग्जामिंग एग्जाम है वो इतना नहीं पूछे देते, तो इसलिए मैं उस चीज़ पे नहीं जा रहा हूँ। लेकिन जब हम आगे जब कर रहे हैं लक्ष्मीकांत करेंगे तो उसके अंदर हम बहुत अच्छे से करने वाले हैं इसको, लेकिन अभी फिलहाल के लिए Lucent को ख़त्म करते हैं, फिर हम उस बुक के ऊपर चलते हैं। तो ये हो गया अपना। तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए चैनल को, और साथ ही साथ कुछ ज़्यादा ही पसंद आ गए हैं तो भैया शेयर कर सकते हो वीडियो को भी और चैनल को भी। तो बस थैंक यू, आज के लिए इतना ही था।